नमस्कार, स्वागत है आपका News world India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे फटाफट खबरों पे। उत्तराखंड के चमोली में ग्लेशियर टूटने से जो तबाही मची है उसमें श्रावस्ती जनपद के भी पांच मजदूर लापता हो गए, जिससे श्रावस्ती जनपद के सिरसिया थाना क्षेत्र अंतर्गत रनियापुर गांव में मातम पसर गया है। आगरा में Drugs और औषधि विभाग ने आगरा पुलिस के साथ मिलकर बड़ी कार्रवाई की। एक्सपायरी दवाओं को रीपैकेजिंग कर ऊंचे दामों पर बेचने वालों के यहां छापा मारकर भारी मात्रा में दवाइयों का जखीरा पकड़ा। थाना जगदीशपुरा क्षेत्र में सेक्टर 12 में राजोरा डिस्ट्रीब्यूटर नाम की फर्म गोरखधंधा कर रही थी। फर्म के मालिक राजोरा ब्रदर्स को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। कानपुर में नगर विकास मंत्री आशुतोष टंडन के कार्यक्रम में पार्षदों का ड्रामा देखने के लिए मिला, जहां कुर्सियां न मिलने पर पार्षद जमीन पर बैठ गए। बता दें कि नगर निगम प्रांगण में ये कार्यक्रम हो रहा था। अधिकारियों ने बहुत समझाने की कोशिश की, उसके बाद भी पार्षद नहीं माने, जिसके बाद खराब व्यवस्था के चलते पार्षद विकास मंत्री से शिकायत करने की बात कहते नजर आए। मेरठ में चलती कार में भीषण आग लग गई, जिसके बाद कार सवार ने कूदकर अपनी जान बचाई, जिसके बाद सड़क पर दहशत का माहौल देखने को मिला। सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया। परतापुर फ्लाईओवर के पास का है पूरा मामला। गाजीपुर में मुख्यमंत्री के कार्यक्रम स्थल पर हिंदू युवा वाहिनी के जिलाध्यक्ष अमित सिंह और मरदहा एसओ बलवान सिंह के बीच तीखी झड़प हुई। बता दें कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का निरीक्षण करने पहुंचे थे सीएम। सीएम के आने से पहले हुई झड़प। उन्नाव में जहां एक तरफ जिला प्रशासन अमृत योजना के तहत नगर वासियों को स्वच्छ जल देने की बात कर रहा है, वहीं दूसरी तरफ अमृत योजना के तहत जो पाइपलाइन बिछाई जा रही है उसको बिना किसी मानक के जमीन में थोड़ा नीचे ही गाड़ कर छोड़ दिया गया, जिसमें नगरवासियों को आवागमन में बड़ी समस्या का सामना करना पड़ा। फतेहपुर में लूट और डबल मर्डर के आरोपी बबलू उर्फ राजा को पुलिस ने मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार किया। पच्चीस हजार के इनामी बदमाश को जवाबी फायरिंग के दौरान गोली लगी, वहीं उसका साथी मौके से भागने में कामयाब रहा। ब्रह्मपुरी क्षेत्र के बिजली बम्बा बाईपास पर नापतोल विभाग की सीनियर इंस्पेक्टर रिटायर्ड महिला की जमीन पर श्रीजी नामी बिल्डर ने जमीन पर कब्जा कर लिया और कब्जा करने के बाद जमीन पर बने हुए कमरे पेड़ तक काट डाले। सूचना पर महिला पहुंची तो महिला ने जमकर हंगामा किया और पुलिस को सूचना दी। सिंगरौली जिले के मोरवा थाना क्षेत्र में अजीब घटना देखने को मिली, जहां एक साथ दर्जनों महिलाएं खुद पर भूत पिशाच चढ़े होने को लेकर झाड़ फूंक कराने पहुंच गईं, जिन्हें देखने के लिए सैकड़ों की संख्या में लोग पहुंच गए। बरेली में कुछ दिन पहले बरेली की सेंट्रल जेल से दीवार फांद कर एक कैदी फरार हो गया था, जो हत्या और बलात्कार के जुर्म में बरेली की सेंट्रल जेल में सजा काट रहा था। बिजनौर पुलिस ने उसको गिरफ्तार कर स्थायी जेल में रखा था, जिसके बाद नरपाल ने आत्महत्या कर ली। हापुड़ में चेकिंग के दौरान पुलिस और बदमाश के बीच मुठभेड़ हुई। मुठभेड़ के दौरान बदमाश को गोली लगी। बता दें कि कई मुकदमों में वांछित चल रहा था बदमाश। घायल बदमाश को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जिसके पास एक बाइक, तमंचा और कई कारतूस बरामद किए गए।
ग्रेटर नोएडा में थाना रबुपुरा मिर्जापुर कट के पास पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई। पुलिस मुठभेड़ के दौरान एक बदमाश गोली लगने से घायल हो गया, जिसे गिरफ्तार कर लिया गया। घायल बदमाश शातिर किस्म का अपराधी है, जिसके ऊपर पहले से ही कई दर्जन करीब मुकदमे दर्ज हैं। आगरा में प्रेमी युगल ने सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल कर जान को खतरा बताया। शादी के बाद सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में आधा दर्जन परिजनों से जान का खतरा बताया, साथ ही गोली मारने की बात कही। सोशल मीडिया पर प्रेमी प्रेमिका ने न्याय की गुहार लगाई। इतना ही नहीं, प्रेमिका ने बालिग होने का भी हवाला दिया। आगरा में दो युवक लहूलुहान हालत में मिले, दोनों का गला रेता गया है। सड़क किनारे पड़े मिले दोनों युवकों को पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए अस्पताल में भर्ती कराया, जहां दोनों की हालत गंभीर है। रामपुर में एनबीएससी क्राइम प्रिवेंशन एवं ह्यूमन राइट्स फाउंडेशन संस्था के मार्गदर्शन एवं संरक्षण आदरणीय डॉक्टर सूर्य कुमार रिटायरमेंट के बाद पहली बार रामपुर के एक कार्यक्रम में पहुंचे और फाउंडेशन के लिए अच्छा काम कर रहे लोगों को सम्मानित किया। फटाफट खबरों में बस इतना ही, लेकिन और खबरों के लिए आप देखते रहिए News World India.